पाठ आठ, Singapore se patra, चोआ चू कांग एवेन्यू, तीन ब्लॉक, बावन स्ट्रीट, Singapore, दिनांक दो अप्रैल। प्रिय अंकुश, मैं यहाँ कुशल पूर्वक हूँ और आशा करता हूँ कि तुम सब भी कुशल पूर्वक होंगे। कल तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ, पढ़कर मन प्रसन्नता से भर गया। तुमने इस वर्ष भी अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है और विद्यालय के हेड बॉय के लिए तीसरी बार चुने गए हो। इसके लिए तुम बधाई के पात्र हो। तुमने अपने पत्र के माध्यम से मुझसे Singapore के विषय में बहुत से प्रश्न पूछे हैं। मैं तुम्हें अपने इस पत्र में Singapore के विषय में रोचक जानकारियाँ देकर तुम्हारे ज्ञान में वृद्धि करने का प्रयास करूँगा। तुम्हें यह जानकर प्रसन्नता होगी कि मैं पूरे परिवार के लिए हवाई टिकट भेज रहा हूँ। पापा मम्मी से मैंने बात कर ली है। इस बार की गर्मी की छुट्टियाँ तुम मेरे साथ बिताओगे, किंतु तब तक तुम Singapore के विषय में रोचक जानकारियाँ पढ़कर रोमांचित हो सकते हो। Singapore का आधिकारिक नाम Singapore गणराज्य है। इसे द गार्डन सिटी और द लॉयन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। Singapore एक देश भी है और शहर भी। Singapore की राजधानी भी Singapore ही है। वास्तव में यह एक मुख्य द्वीप और चौसठ छोटे छोटे द्वीपों का समूह है। इन द्वीपों में बहुत से द्वीप पर्यावरणीय कारणों से निवास योग्य नहीं हैं, किंतु कुछ द्वीपों को विशेष रूप से पर्यटकों के लिए बसाया गया है। यह विश्व के प्रमुख बंदरगाहों और व्यापारिक केंद्रों में से एक है। Singapore का वर्तमान क्षेत्रफल मात्र 709 वर्ग किलोमीटर है। यह भारत के दिल्ली शहर से भी छोटा है। यदि हम अमेरिका से Singapore की तुलना करें तो अमेरिका Singapore से चौदह हज़ार गुणा बड़ा देश है। अपने क्षेत्रफल को बढ़ाने के लिए Singapore ने कंबोडिया से अरबों क्यूबिक बालू का आयात किया और अपने क्षेत्रफल में 22 प्रतिशत तक बढ़ोतरी की। Singapore के पड़ोसी देश मलेशिया और इंडोनेशिया हैं। भारत के निकोबार द्वीप से Singapore की दूरी एक हज़ार छह सौ इक्यासी किलोमीटर है। Singapore में कुछ भी पैदा नहीं होता। दूध, फल व सब्ज़ियाँ न्यूजीलैंड व ऑस्ट्रेलिया से, दाल चावल व अन्य दैनिक उपयोग की वस्तुएँ थाईलैंड व इंडोनेशिया से और पीने का पानी मलेशिया से आयात किया जाता है। फिर भी Singapore दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं का मुख्य केंद्र है। यहाँ के मुख्य व्यवसायों में इलेक्ट्रॉनिक, रसायन, सेवा क्षेत्र की कंपनियाँ जैसे होटल, कॉल सेंटर, बैंकिंग तथा आउटसोर्सिंग इत्यादि प्रमुख हैं। यह विदेशी निवेश के लिए काफ़ी आकर्षक रहा है और हाल ही में यहाँ की कंपनियों ने विदेश में अच्छा निवेश किया है।
यह दुनिया का सबसे महँगा शहर है। यह ज़मीन की कमी के कारण घनी आबादी वाला द्वीप है। यहाँ एक वर्ग किलोमीटर में आठ हज़ार तीन सौ अट्ठावन व्यक्ति रहते हैं। तुम्हें यह जानकर अचरज होगा कि फिर भी यहाँ चारों ओर हरियाली नज़र आती है, क्योंकि यहाँ पर वर्टिकल गार्डनिंग की जाती है। इतना ही नहीं, अभी हाल ही में छत पर गार्डन वाली बसों की शुरुआत भी की गई है। एक शोध के अनुसार ऐसी रूफ टॉप गार्डनिंग वाली बसों में एसी नहीं चलाना पड़ेगा, जिससे 20 प्रतिशत ईंधन की बचत होगी। तुम्हें यह जानकर और भी आश्चर्य होगा कि Singapore की सड़कों पर कभी जाम नहीं लगता। यदि सड़क पर कभी जाम लग जाए तो वह मुख्य समाचार बन जाता है। वास्तव में Singapore में वाहनों के आने जाने का कार्यक्रम वहाँ की सड़कों पर लगने वाले जाम तय करते हैं। अब तुम सोच रहे होगे कि यह कैसे संभव है, पर मेरे भाई, यह सब संभव हुआ है यहाँ पर लगे इलेक्ट्रॉनिक रोड प्राइसिंग सिस्टम के द्वारा। यहाँ पर परिवहन विभाग यह ध्यान रखता है कि किस सड़क पर जाम लगने की आशंका है। यदि उस समय कोई गाड़ी उस सड़क पर से गुजरती है तो उस गाड़ी चालक को ज़्यादा पैसे उस सड़क के प्रयोग के लिए देने पड़ते हैं। जब तुम Singapore आओगे तो तुम्हें जगह जगह इलेक्ट्रॉनिक रोड प्राइसिंग के बोर्ड नज़र आएँगे। वास्तव में यह बोर्ड ड्राइवर के लिए एक चेतावनी की तरह होते हैं। किसी भी गाड़ी के रोड पर आने से पूर्व ही उसमें एक सेंसर किट फिट की जाती है, जिसका कनेक्शन सीधा Singapore परिवहन विभाग से जुड़ा होता है। जब कोई ड्राइवर उस चेतावनी वाले बोर्ड को देखकर उस रोड से गुजरता है, तब गाड़ी में लगी सेंसर किट से तुरंत एक निश्चित रकम कटकर सरकार के पास चली जाती है। Singapore में गाड़ी खरीदना भी आसान नहीं है। यदि कोई व्यक्ति गाड़ी खरीदना चाहता है तो सबसे पहले उसे परिवहन विभाग में आवेदन करना पड़ता है। फिर महीने बाद एक ड्रॉ निकाला जाता है। ड्रॉ में जिसका नाम आता है, वही व्यक्ति कार खरीद सकता है। गाड़ी की कीमत सुनकर भी तुम चौंक जाओगे। गाड़ी की कीमत के साथ साथ व्यक्ति को डेढ़ गुना राशि सरकार को देनी होती है, जो कि लगभग एक लाख Singapore डॉलर से ऊपर होती है। Singapore अपनी स्वच्छता और चकाचौंध के लिए जाना जाता है। इसकी सच्चाई यह है कि यहाँ की सरकार द्वारा साफ़ सफ़ाई के लिए बनाए गए नियम बेहद कठोर हैं और उनका दृढ़ता से पालन करवाया जाता है, जिसका परिणाम यह हुआ कि Singapore सबसे स्वच्छ देशों की सूची में शामिल है और यहाँ के निवासियों की औसत आयु छियासठ वर्ष से बढ़कर छियासी वर्ष हो गई। यदि यहाँ कोई व्यक्ति कचरे के डिब्बे में कूड़ा डालकर गलती से डिब्बे का ढक्कन बंद करना भूल जाए तो उसे 500 डॉलर तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। कूड़े को काले रंग के प्लास्टिक बैग में रखकर ही कचरे के डिब्बे में डाला जा सकता है।
तुम्हें यह जानने में भी रुचि हो सकती है कि Singapore का नाम Singapore कैसे पड़ा। वास्तव में इसके पीछे एक कहानी भी कही जाती है और वह कहानी इस प्रकार से है कि चौदहवीं शताब्दी में सुमात्रा द्वीप का एक हिंदू राजकुमार शिकार हेतु यहाँ आया था। उसे यहाँ के जंगलों में बहुत सारे सिंह देखने को मिले तो उसने इसका नाम सिंगापुरा रखा, अर्थात सिंहों का द्वीप। आधुनिक Singapore की स्थापना 1819 में सर स्टैमफोर्ड रैफल्स ने की। ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी के रूप में इन्हें कंपनी के तत्कालीन वायसराय ने व्यापार बढ़ाने के लिए Singapore भेजा था। 19वीं से 20वीं शताब्दी में Singapore पर अंग्रेज़ों का राज था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान ने Singapore को अपने अधीन कर लिया और 1942 से 1945 तक इसे अपने अधीन रखा। किंतु 12 सितंबर 1945 में जापान ने इसे पुनः अंग्रेज़ों को सौंप दिया। यूनाइटेड किंगडम से Singapore को 31 अगस्त उन्नीस को स्वतंत्रता मिली थी। जब Singapore को स्वतंत्रता मिल गई थी, वह स्वतंत्र हो गया था। तब 16 सितंबर उन्नीस को मलेशिया में विलय हो गया था, क्योंकि Singapore में रहने वाले लोग मलेशिया में विलय होने के फेवर में थे। किंतु 9 अगस्त 1965 में मलेशिया से वोटिंग के ज़रिए जब तुम यहाँ आओगे तो तुम्हें जगह जगह ऐसे स्टैचू, पुतले देखने को मिलेंगे जिनके सिर तो शेर के होंगे, पर नीचे का धड़ मछली की तरह। इन स्टैच्यू को मर्लियन कहते हैं। यह Singapore का राष्ट्रीय चिन्ह भी है। Singapore की आबादी 2020 की जनगणना के अनुसार छप्पन लाख है। इसमें चौहत्तर प्रतिशत चाइनीज़, तेरह दशमलव चार प्रतिशत मलय, नौ दशमलव दो प्रतिशत भारतीय और तीन दशमलव चार प्रतिशत अन्य हैं। यहाँ की राष्ट्रभाषा मलय है। अंग्रेज़ी, चीनी, मलय और तमिल भाषाओं के मेल से बनी सिंग्लिश भाषा यहाँ बोली जाती है। यहाँ का राष्ट्रगान मजुलाह Singapore मलय भाषा में गाया जाता है। यहाँ विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग मिलजुल कर रहते हैं। मुख्य रूप से यहाँ बौद्ध, मुस्लिम, ईसाई और हिंदू धर्म को मानने वाले लोग एक साथ रहते हैं। यहाँ की मुद्रा Singapore डॉलर है। Singapore का अधिकांश हिस्सा मैदानी है। यहाँ की सबसे ऊँची प्राकृतिक जगह बुकिट तिम्हा हिल है, जो मात्र एक सौ पैंसठ मीटर ऊँची ही है। अरे हाँ, तुमने यहाँ के पर्यटन स्थलों के विषय में भी जानना चाहा है। तो मेरे भाई, सबसे पहले तो यहाँ का चांगी हवाई अड्डा विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा है। यहाँ प्रतिवर्ष दो करोड़ पर्यटक भ्रमण के लिए आते हैं। अतः यह सबसे व्यस्त हवाई अड्डों में से एक है। इस कारण ही Singapore में तुम्हें कोई भी बिल्डिंग 280 मीटर से ऊँची नहीं मिलेगी। केवल गोको टावर ही दो मीटर ऊँचा है। पर्यटकों के आकर्षण का मुख्य केंद्र Singapore फ्लायर झूला है, जो डाउनटाउन कोर Singapore में है। यह झूला पाँच सौ इक्यावन फुट, अर्थात एक सौ पैंसठ मीटर ऊँचा है। इसमें 28 एयर कंडीशन बॉक्स बने हैं। प्रत्येक बॉक्स में 28 व्यक्तियों के बैठने की जगह है। इसमें बैठकर सैलानी पूरे शहर को देखने का आनंद उठाते हैं। Singapore में ही विश्व का सबसे बड़ा फाउंटेन, फव्वारा, सनटेक सिटी में है। यह फव्वारा कांसे का बना है। यह फव्वारा उन्नीस सौ सत्तानवे में बनकर तैयार हुआ था। इस फव्वारे, फाउंटेन ऑफ़ वेल्थ का नाम उन्नीस सौ अट्ठानवे में गिनीज बुक ऑफ़ रिकॉर्ड में लिखा गया है। Singapore सरकार ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए विशेष तौर पर सेंटोसा द्वीप का निर्माण किया है। इसे पूरा देखने के लिए एक दिन कम पड़ता है। यहाँ यूनिवर्सल स्टूडियो है, जिसमें सैलानी तरह तरह के राइड शो का आनंद लेते हैं। सेंटोसा द्वीप पर ही इम्बेह लुकआउट जोन में टाइगर स्काई टावर है। इसके अंदर लिफ्ट है, जिससे ऊपर तक जाते हैं और यहाँ से पूरा सेंटोसा द्वीप तथा Singapore का दक्षिणी तट दिखाई देता है। सेंटोसा द्वीप में S E A aquarium South East Asia है। यह पानी के अंदर मछली घर है। इसमें एक लाख मरीन मछलियों की एक हज़ार से अधिक प्रजातियाँ पाई जाती हैं। पलवान बीच में डॉल्फिन लगून शो आयोजित होता है, जिसे देखकर तुम्हारा यहाँ से वापस लौटने का मन ही नहीं करेगा। इसी द्वीप पर मैडम तुसाद म्यूज़ियम है। इस संग्रहालय में मोम की बनी मूर्तियाँ हैं जो बिल्कुल सजीव लगती हैं। इन मूर्तियों में Singapore का इतिहास दृष्टिगोचर होता है। तुम यह जानकर अचंभित होगे कि क्या कोई चिड़ियाघर रात में भी खुला होता है? जी हाँ, इसे नाइट सफारी के नाम से जाना जाता है, जहाँ सूर्यास्त के बाद खुली बस में जंगल की सैर कराई जाती है। यहाँ कृत्रिम प्रकाश की व्यवस्था इस प्रकार की गई है, मानो चंद्रमा अपनी रोशनी बिखेर रहा हो। यहाँ टाइगर, जिराफ, हाथी, हिरण, शेर इत्यादि जानवर रखे गए हैं। यहाँ लाइव एनिमल शो देखकर तुम रोमांचित हो उठोगे। यहाँ जुरोंग बर्ड पार्क एशिया का सबसे बड़ा पक्षी पार्क है। इस पार्क में 400 प्रजातियों के 5000 पक्षी पाए जाते हैं। यह पार्क 50 एकड़ में फैला है। यहाँ ऑल स्टार बर्ड शो का आयोजन किया जाता है, जहाँ पक्षी टेलीफोन पर बात करते हैं। मेरे भाई, Singapore में इतना कुछ है देखने लायक, जिसे मैं एक पत्र के माध्यम से नहीं बता सकता। अतः जब तुम यहाँ आओगे तो अपनी आँखों से सब कुछ स्वयं ही देख लेना। हाँ, यह मुझे पक्का विश्वास है कि यह पत्र पढ़कर तुम यहाँ आने के लिए लालायित हो उठोगे। घर में मम्मी पापा को मेरा प्रणाम कहना, अपना और मम्मी पापा का ख्याल रखना। तुम्हारा भाई।